इस video में हम बात करने वाले कि moonlighting क्या recommended है, क्या आपको करनी चाहिए और क्या वो एथिकल है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल में पहली बार आ रहे हैं तो I want you to subscribe to the channel और लाइक कर लीजिए इस video को, because यहाँ पर मैं कुछ शेयर करने वाला हूँ जो आपको बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। अगर आप किसी चीज से डिसएग्री करते हैं या कोई और कमेंट है, please put in the comment section below. Let's get into the video. Before I come to the points, मैं कुछ बात शेयर करना चाहता हूं। मैं पढ़ रहा था एक इकोनॉमिक टाइम्स के अंदर एक ऑनलाइन रिपोर्ट थी जहां पे बोला गया था कि मेजॉरिटी ऑफ द एम्प्लॉइज उन्हें लगता है कि moonlighting गलत है। I personally believe अगर आपका कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है या कुछ ऐसा हो रहा है जिसकी वजह से एक्चुअली एथिकली गलत है, then ठीक है। बट 81% लोग बोल रहे हैं कि moonlighting गलत है, एंड I believe वही लोग होते हैं जिनके अंदर कहीं ना कहीं करेज नहीं होता कुछ और चालू करने का, या उनको कंफर्ट जोन के अंदर रहना होता है, and when they lose their job वो ही लोग ब्लेम करते हैं उस कंपनी को जिनके लिए उन्होंने सब कुछ डिवोट किया था, एंड they are like मैंने तो सब कुछ कर दिया इस कंपनी के लिए, बट इसने उन्होंने मुझे निकाल दिया। तो I think वो जो अनएथिकल की बात आती है, I am not sure इक्यासी परसेंट लोगों को क्यों लगता है कि ये गलत है। Is it because of the comfort zone? I don't know. What do you think? Let me know in the comment section. And second चीज जो मैंने ऑब्जर्व की, जो कि एम्प्लॉयर्स का पर्सपेक्टिव उसमें शेयर किया गया इकोनॉमिक टाइम्स में, उसमें बताया गया 31% एम्प्लॉयर्स को लगता है कि उनके एम्प्लॉइज एक्टिवली एंगेज नहीं है वर्क पे, इसके लिए वो moonlighting कर रहे हैं। ना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? अगर आपका एम्प्लॉय एंगेज नहीं है काम पे, किसकी जिम्मेदारी वो, एम्प्लॉयर की या एम्प्लॉय की? एम्प्लॉय की है, बट उतनी ही जिम्मेदारी एम्प्लॉयर की भी है कि आपका एम्प्लॉय क्यों एंगेज फील नहीं कर रहा है, क्या उसे काम में मजा नहीं आ रहा है, क्या आपका कल्चर खराब है, क्या आपका क्लाइंट अच्छे नहीं है। तो यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी एम्प्लॉय पे डालने की वजह एम्प्लॉयर को देखना चाहिए कि यार 31% लोग क्यों एंगेज नहीं है, और अगर नहीं है तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं वो कुछ और देखना चाहेंगे जिससे वो अपनी इनकम को सपोर्ट कर सके, अपने ड्रीम्स को सपोर्ट कर सके। सेकेंड इंटरेस्टिंग ऑब्जर्वेशन था जो मैं आपको बताना चाहूंगा, 23% लोगों को लगता है कि उनके एम्प्लॉइज के पास बहुत सारा टाइम बच गया, इसके लिए वो moonlighting कर पा रहे हैं। मुझे इतना वियर्ड लगा कि अगर मेरे पास 24 घंटे हैं, आपकी जॉब का टाइम 10 टू 7 है, 9 टू 7 है, जो भी है, उसके बाद अगर मैं कुछ कर रहा हूं, how does it affect you? इसका मतलब अगर मैं सो भी रहा हूं रात को तो मेरे पास बहुत सारा टाइम है जो आपकी जॉब में मैं नहीं दे पा रहा हूं, इसके लिए मैं सो रहा हूं। What kind of logic is that? मुझे नहीं समझ आया और बहुत वियर्ड सा लगा। और अगर ऐसे ही एम्प्लॉइज वो इक्यासी परसेंट के अंदर आते हैं जिनको भी लगता है हाँ मेरा बॉस सही है, मेरे को moonlighting नहीं करनी चाहिए, I don't know what to do. Alright, let's get into the points. मैं आपको बताने वाला हूँ मेरा पर्सपेक्टिव कि यार moonlighting करनी चाहिए नहीं करनी चाहिए और क्या आपके कंसिडरेशंस या फैक्टर्स होने चाहिए। सबसे पहली चीज आपको समझना पड़ेगा आपका एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट। जब हम इनिशियली जब ज्वाइन करते हैं, हमसे कोई डॉक्यूमेंट साइन करवाए जाते हैं, उस टाइम शायद हम जल्दी जल्दी में साइन कर देते हैं। अगर हमारी बड़ी जॉब लगी तो we are like amazing life, सब कुछ अच्छा है। बट आप जब सोच रहे हैं कि यार मैं कहीं और भी अपना काम करूं, मैं भी पार्ट टाइम में कुछ कर लूं ताकि मैं अपनी इनकम को सप्लीमेंट कर सकूं, चेक कीजिए अपना पूरा कॉन्ट्रैक्ट और उसमें देखिए क्या क्या क्लॉज है जो आपको रेस्ट्रिक्ट करते हैं ये चीज से। अपने आप को सिर्फ अब्रप्टली मानना नहीं है कि नहीं नहीं इसमें मेरे को मना कर दिया गया, that's fine. हो सकता है आपके कॉन्ट्रैक्ट में वो लिखा ही नहीं हो, बट वो आपके अंदर किसी ने इंप्रेशन डाल दिया, किसी ने डर डाल दिया कि यार ये मत करो because आपके कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है।
बट हो सकता नहीं हो। तो please check your contract very carefully. Second, आपको देखना पड़ेगा वर्क लाइफ बैलेंस। मैं जनरली बात करता हूँ वर्क लाइफ इंटीग्रेशन की, बट यहाँ पे वर्क लाइफ बैलेंस किस कॉन्टेक्स्ट में है वो बता देता हूँ। पहली चीज, आप जब करना चाह रहे हैं कोई freelancing part time project, but आपका एक्चुअल टाइम अभी की जॉब में चौदह पंद्रह घंटे जा रहा है और बाकी का टाइम आप सो रहे हैं, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड कर रहे हैं, तो इसेंशियली कोई टाइम बच नहीं जाता है। और उस केस के अंदर आपको पहले देखना पड़ेगा ये चौदह पंद्रह घंटे को मैं थोड़ा कम कैसे करूं बाय बिकमिंग मोर प्रोडक्टिव, जिसके बारे में मैं डिस्कस किया पहले वीडियो में कि आप प्रोडक्टिव कैसे बनो। और जब वो चौदह घंटे को आप बारह घंटे में कंज्यूम कर पाओगे, वो दो घंटे को बचा के आप अपने फ्रीलांसिंग में डालो, अपने कुछ पार्ट टाइम में डालो, so that you can continue to do two jobs और टू वर्क और two freelancing, but maintain your work as well. Third चीज जो आपको ध्यान रखनी चाहिए कि क्या मैं कुछ कॉम्प्लीमेंट्री चीजें उठा सकता हूँ जो मेरी करंट जॉब में भी काम आती है और जो अगला मैं प्रोजेक्ट लेना चाह रहा हूँ फ्रीलांसिंग या दूसरी जॉब वहां पे भी काम आ रही है। मतलब अगर आप आज की डेट में स्किल वन यूज करते हो इस जॉब में, एग्जिस्टिंग जॉब में, क्या वो स्किल वन यूज करके आप कोई फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट भी कर सकते हो? बहुत सारे चांसेस है। मान लीजिए आप एक टैक्स में कुछ काम करते हैं तो ये टैक्स का डिटेल, आपका नॉलेज यहाँ पे काम आ रहा है। सेम टैक्स का नॉलेज लेके आप क्या किसी और क्लाइंट को असिस्ट कर सकते हैं on freelancing basis, but always we are ensuring confidentiality breach नहीं होनी चाहिए। ये क्लाइंट की इंफॉर्मेशन इसके पास नहीं आनी चाहिए और इस क्लाइंट की इंफॉर्मेशन यहाँ नहीं आनी चाहिए। वो कॉन्फिडेंशियलिटी बहुत क्रिटिकल है एंड एज अ प्रोफेशनल हमें मालूम होना चाहिए इसकी importance. Time management and prioritization करना जरूरी है बिकॉज आप इस जॉब की जो कि एग्जिस्टिंग यार आपको बड़ा पेमेंट कर रही है हर महीने, आप इसके लिए ये जो साइड हसल है उसको इतना टाइम ना दे दें ताकि आपकी ये जॉब अफेक्ट होने लगे। तो जब ये जॉब अफेक्ट होगी वो आपकी परफॉर्मेंस में देखेगा एंड अगेन आपके ऊपर क्लियरली डाउट जाएगा why this person is not performing well, क्या हो रहा है एग्जैक्टली। नेक्स्ट पॉइंट है वो कंप्लीटली डिपेंड करता है आपका कैसा रिलेशनशिप है अपने बॉस के साथ, अपने मैनेजमेंट के साथ। अगर आपको लगता है वो लोग ओपन है ये समझने के लिए कि मैं moonlighting क्यों कर रहा हूँ, विच मीन्स मैं कोई फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट क्यों कर रहा हूँ, बिकॉज मेरे घर में मान लीजिए कुछ ऐसा हो गया है जिसकी वजह से मुझे अपनी इनकम बढ़ानी पड़ेगी, तो आप उनसे बात कीजिए कि क्या मैं एग्जिस्टिंग जॉब में कुछ कर सकता हूँ जहाँ से मेरी इनकम बढ़ जाए। अगर आपको लगता है कि यार ये लोग नहीं मानेंगे, नहीं सुनेंगे, मुझे कुछ अपना ही देखना पड़ेगा, तो आप वो जॉब को चलने दो जो भी चल रहा है, मेंटेन जो भी आपके वर्क स्टैंडर्ड है वहां पे, लेकिन कुछ ना कुछ और साइड में आप देखना चालू करो ताकि आप आपके रीजन को जस्टिफाई करके आगे बढ़ पाओ और ज्यादा कमा पाओ in the freelancing also. Next चीज जो आपको ध्यान रखनी पड़ेगी और बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये ट्रांजिशन पीरियड कुछ ऐसा हो सकता है जहां पे आप दोनों काम कर रहे हो साथ में और आपका वर्क फोर्स ज्यादा बढ़ गया है, वर्कलोड बढ़ गया है, बारह चौदह घंटे आप काम कर रहे हो इन टोटल। वहां पे अगर अपना सेल्फ केयर, अपना खुद का ध्यान नहीं रखा, फूड हैबिट्स, एक्सरसाइज, मेडिटेशन या ऐसी सब चीजों पे अगर आपने ध्यान नहीं दिया, आपका दोनों काम अफेक्ट होंगे, which is not good at all. So always make sure आप काम तो कर रहे हैं, फ्रीलांसिंग बढ़ा रहे हैं, moonlighting कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, लेकिन अपना ध्यान आपको रखना है before you really get the productivity and the result from both the project. I think that's enough from my side. आप बताइए मुझे, आपको क्या लगता है moonlighting का कॉन्सेप्ट में क्या गलत है, क्या सही है, क्यों नहीं करना चाहिए और क्यों आपको लगता है कि हम कर सकते हैं। बट अगेन मेक श्योर आप कॉन्फिडेंशियलिटी ब्रीच नहीं कर रहे हैं, आप कोई ऐसी चीजों को लीक नहीं कर रहे हैं जो नहीं होनी चाहिए। आपको प्रोफेशनल इंटीग्रिटी एथिक्स को मेंटेन करना है, but at the same time एक अच्छा वैलिड रीजन रखना है कि मैं moonlighting क्यों करना चाहता हूँ। Alright, subscribe to this channel अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया था, एंड लाइक this video अगर आपको हेल्पफुल लगा हो तो। शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिन्हें ये वीडियो देखने की जरूरत है या फिर ये चैनल पे कुछ ऐसा कंटेंट है जो उनके काम आ सकता है। अगर कोई क्वेश्चन है या कोई कमेंट्स है, please put in the comment section below. I will see you in the next video. Thank you.